Right message, right communication. Country inside news.
नमस्कार, country inside news digital platform पर आपका स्वागत है। मैं हूं सुनील पांडे। आज चर्चा एक पुराने करीब 10 साल पहले सक्रियता के शीर्ष पर बैठे मुस्लिम नेता की मैं करने जा रहा हूं। पूर्व पार्षद हैं, विधान पार्षद हैं, नाम है इनका Gulam rasul vliyavi। आपको याद होगा 2005 से 5 के बाद के दिनों में लगभग 7-8 वर्षों तक ये काफ़ी सक्रिय रहे। नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी थे और इस नाते मुस्लिमों का एक बड़ा चेहरा बनने की ओर ये आगे बढ़ रहे थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। 10 के बाद ये भी इनकी सक्रियता गिरती गई और राजनीतिक पटल से इनका अस्त होने लगा। फिलहाल ये अस्त वाला जीवन ही जी रहे थे, लेकिन पिछले 2-3 दिनों से एक उटपटांग बयान को लेकर एक बार फिर से चर्चा में है। निशाना नीतीश पर ही है, लेकिन नीतीश के एक सबसे बड़े ताकत के रूप में अपने आप को फिर से दिखाना चाहते हैं। उनका कहना है कि नीतीश को लेकर यदि बयानबाजी बंद नहीं की गई तो वो हर जिले को क़र्बला बना देंगे। क़र्बला बनाने का मतलब मार काट की ओर उनको उनका इशारा है। क़र्बला शहीद स्थल के तौर पर मुस्लिमों में लिया जाता है। सवाल है कि इन सारे वक्तव्यों के पीछे ये कहना क्या चाहते हैं? ये मुसलमानों को एक बार फिर से उस रास्ते पर धकेलना चाहते हैं। खुद तो सत्ता की मलाई पसंद है, लेकिन अपने कौम के लिए ऐसी ऐसी एग्रेसिव बातों को रखकर बरगलाते हुए उनके युवा लोगों को, युवा बच्चों को गलत रास्ते पे ले जाने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। इन चीज़ों से बचने की ज़रूरत है। लेकिन इस बयान के बाद बीजेपी के फायर ब्रांड नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भला क्यों चुप बैठते? उन्होंने vliyavi को आईना दिखाते हुए कहा कि उन्हें ऐसे बयान से बचना चाहिए और इसके लिए माफ़ी मांगनी चाहिए। यदि ऐसा नहीं करते हैं, और नीतीश जी को लेकर उन्होंने कहा कि नीतीश जी को भी ऐसे नेताओं पर कमान कसने की ज़रूरत है जो बेवजह उटपटांग बात समाज के सामने रखते हैं और समाज में विद्वेष फैलाने का काम करते हैं। जाहिर है vliyavi इस बयान के बाद से 2-3 दिन मीडिया के चर्चा में बने रहेंगे, लेकिन मेरा मानना है कि vliyavi के दिन अब बीत चुके हैं। ऐसा कहना और ऐसे बयान देकर यदि वो खुद जिंदा रहना चाहते हैं तो अब इनका भविष्य नहीं है।
मुस्लिम वर्ग में भी लोग अब सक्रिय हैं और अच्छे और बुरे का उनको ज्ञान हो चुका है। तो इस तरह से सीजनली मौसम देखकर सुशासन बाबू का अपने हक में खड़ा करने के लिए जो एक ताकत लगाया जा रहा है, इसमें उन्हें सफलता मिलने की बहुत कम संभावना है। धन्यवाद।